Hello दोस्तों, आज हम बात करेंगे English Literature के एक बहुत ही फेमस पोएट, ड्रामाटिस्ट, एसेइस्ट और क्रिटिक John Dryden की। दोस्तों, John Dryden 1631 में एल्डविंकल, नॉर्थहैम्पटनशायर, इंग्लैंड में पैदा हुए थे और 1700 में जो जबकि इनकी एज अड़सठ साल थी, उस समय इनकी डेथ हो गई थी। सोलह सौ अड़सठ से सोलह सौ नवासी तक John Dryden को पोएट लॉरेट भी बनाया गया था। जिस समय John Dryden की एज सिर्फ 11 साल थी, उसी समय इंग्लैंड में एक सिविल वॉर का आगाज़ हुआ और उस समय उसकी पूरी की पूरी फैमिली ने, यानी उसकी मदर ने, उसके फादर ने, ओलिवर क्रोमवेल को सपोर्ट कर दिया। तो इसलिए और यहाँ से जाकर वो लंदन में रहने लगे थे। 1644 में John Dryden को वेस्टमिंस्टर स्कूल में भेजा गया, जहाँ पर उन्होंने बहुत ज़्यादा क्लासिकल एजुकेशन को गेन किया। एक बहुत ही सेलिब्रेटेड और बहुत ही रेस्पेक्टेड टीचर रिचर्ड बशी के अंडर में। और यहीं से इतनी ज़्यादा क्लासिकल एजुकेशन लेने का रिज़ल्ट ये हुआ कि अपनी लास्ट एज में, यानी उनकी जो एज का लास्ट फेज़ रहा है, उस समय उन्होंने जो क्लासिकल ट्रांसलेशंस किए हैं वो इसी वजह से मुमकिन हो सके, क्योंकि उन्होंने वेस्टमिंस्टर में बहुत ज़्यादा क्लासिकल एजुकेशन ले ली थी। इसके बाद में 1650 में John Dryden Trinity College Cambridge गए, जहां से सोलह सौ चौवन में उन्होंने अपनी बीए की डिग्री ले ली थी। John Dryden के बारे में हमेशा ये सोच रही है लोगों की कि वो सिचुएशन के हिसाब से, अपॉर्चुनिटी के हिसाब से और अपने फ़ायदे के हिसाब से पाला बदल लिया करते थे। जब ओलिवर क्रोमवेल सिविल वॉर के बाद में इंग्लैंड के राजा बने तो John Dryden ने एक poem heroic stanza Oliver Cromwell को डेडिकेट कर दी थी। उसके बाद 1660 में जब चार्ल्स सेकेंड इंग्लैंड के राजा बने, यानी जो रेस्टोरेशन एज होती है शुरू 1660 से, तो उस समय John Dryden ने अपनी पोयम, बहुत ही फेमस पोयम है एस्ट्रिया रिडक्स, वो चार्ल्स सेकंड को डेडिकेट कर दी थी। और ये पोयम 300 लाइन की है जो कि राइमिंग कपलेट्स में लिखी गई है। एक तो पोयम होगी एस्ट्रिया रिडक्स जो चार्ल्स सेकंड को डेडिकेट की गई थी 1660 में। दूसरी एक पोयम है जिसको याद रखना ज़रूरी है थोड़ा, 1661 यानी नेक्स्ट ईयर उसने दूसरी पोयम लिखी टू हिज सेक्रेट मैजेस्टी, ये पोयम भी उसने चार्ल्स सेकंड को डेडिकेट की थी। इसके बाद में बर्कशायर के first earl Howard Thomas Howard की बेटी एलिजाबेथ हावर्ड से सोलह में John Dryden ने शादी की थी। ये इसकी लाइफ का एक बहुत ही अच्छा कदम रहा और इसकी वजह से John Dryden अपनी लाइफ में तरक्की कर सके, क्योंकि अब इनके घर में एक अर्ल की, एक अर्ल की बेटी थी जो कि एलिजाबेथ हावर्ड हैं।
John Dryden की जो सबसे बड़ी पोयम रही है एनस मिराबिलिस, जो कि सोलह सौ सड़सठ में John Dryden ने इसको पब्लिश कराया था। इसके बाद में सोलह सौ अड़सठ में जब poet laureate sir William Davenant की डेथ हो गई तो John Dryden को पोइट लोरेट अपॉइंट कर दिया गया, जो कि सोलह सौ नवासी तक इस पोस्ट पर बने रहे। और दो साल के बाद में इनको एक रॉयल हिस्टोग्राफर भी बना दिया गया था। हिस्टोग्राफर बोलते हैं जो राजा की तारीख को लिखता है, जो राजा काम करता है, वो सारी चीज़ें जो नोट करता है, वो हिस्ट्रियोग्राफर होता है। यानी दो पोस्ट मिल गई हैं, एक तो पोइट लोरेट सोलह सौ अड़सठ में बन गए और उसके दो साल बाद यानी 1670 में John Dryden को हिस्टोग्राफर भी अपॉइंट कर दिया गया था। इसके बाद में John Dryden ने स्टेज के लिखना भी, लिखना शुरू कर दिया था। हमें पता है कि ओलिवर क्रोमवेल की वजह से जो एक प्यूरिटन एज शुरू हुई थी तो उन्होंने 1642 में थिएटर को बंद कर दिया था। तो 1642 से थिएटर लगभग बंद थे और 1660 में जब चार्ल्स सेकंड इंग्लैंड के राजा बने तो उन्होंने इन थिएटर को दोबारा से खुलवा दिया था। अब जब थिएटर दोबारा से खुले तो John Dryden ने भी इन थिएटर के लिखना शुरू कर दिया। और John Dryden का जो फर्स्ट प्ले है द वाइल्ड गैलेंट, उसको लिखा गया, जो कि एक फार्सिकल कॉमेडी है। इस कॉमेडी को सोलह में प्रोड्यूस किया गया। यानी John Dryden का जो फर्स्ट प्ले है वो द वाइल्ड गैलेंट है, जो उसने किसी स्टेज के लिए लिखा था और ये सोलह में प्रोड्यूस किया गया, यानी लिखा गया था। हालाँकि उसका ये प्ले द वाइल्ड गैलेंट पूरी तरह से नाकाम हो गया और इससे कोई सक्सेस इसको नहीं मिली, लेकिन नेक्स्ट ईयर यानी अगले ही साल सोलह में उसने फिर और वर्क लिखे, जैसे कि द इंडियन क्वीन। ये एक हेरोइक ट्रेजेडी है, बहुत ज़्यादा मशहूर हो गई थी और इस ट्रेजेडी को उसने अपने साले यानी एलिजाबेथ हावर्ड इसकी वाइफ का नाम है, तो इसकी वाइफ के भाई सर रॉबर्ट हावर्ड के साथ में मिलकर इसने द इंडियन क्वीन वर्क लिखा, जो कि बहुत ज़्यादा कामयाब हो गया था। और फिर इसके बाद में नेक्स्ट ईयर यानी सोलह में John Dryden ने इंडियन क्वीन की वजह से, क्योंकि बहुत ज़्यादा मशहूर हो गया था, उसकी वजह से उसका एक सीक्वल बनाया the Indian emperor. Indian emperor बनाया यानी लिखा, प्रोड्यूस किया सोलह में और ये भी बहुत ज़्यादा मशहूर हुआ। तो इंडियन क्वीन मशहूर हुआ सोलह में उसने उसको लिखा था और फिर उससे खुश होकर सोलह में John Dryden ने द इंडियन एम्परर लिखा, जो कि इंडियन क्वीन का सीक्वल माना जाता है और ये भी बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल रहा, कामयाब रहा। और फिर इसी तरह से सोलह में John Dryden ने एक बहुत ही ज़्यादा ट्रेजिक कॉमेडी सीक्रेट लव या फिर उसका दूसरा नाम है सीक्रेट लव भी कहते हैं और द मेडन क्वीन भी कहते हैं। उसने ये वर्क लिखा सोलह सौ सड़सठ में, बहुत ज़्यादा मशहूर हुआ और बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल रहा। और फिर नेक्स्ट ईयर John Dryden क्योंकि क्रिटिक के रूप में जाने जाते हैं तो उन्होंने सोलह सौ अड़सठ में अपनी ऑफ ड्रामेटिक पोइजी ये एक ऐसे था, उसको लिखा, जो कि बहुत ज़्यादा फेमस रहा। हालाँकि इसकी बात हम कभी अलग से करेंगे, क्योंकि एक पूरा क्रिटिसिज्म रह, रहा है ये John Dryden का। फिलहाल आपको ये याद रखना है कि सोलह सौ अड़सठ में John Dryden ने अपना एक मास्टरपीस ऑफ ड्रामेटिक पोइजी लिखा और बहुत ही अच्छे कर कर उन्होंने इस क्रिटिसिज्म को आगे बढ़ाया। डॉक्टर सैमुअल जॉनसन ने काफ़ी तारीफ़ की है John Dryden की, क्योंकि उन्होंने जो क्रिटिसिज्म की जो परिभाषा दी है और उन्होंने जो अपने व्यू पॉइंट डाले हैं क्रिटिसिज्म में, काफ़ी तारीफ़ की है डॉक्टर सैमुअल जॉनसन ने। और फिर सोलह में John Dryden की बहुत ही फेमस कॉमेडी मैरिज एलामोड, बहुत ही फेमस कॉमेडी है, सोलह में इसको प्रोड्यूस किया था। और फिर इसके पाँच साल बाद 1677 में John Dryden की ऑल फॉर लव 1677 में आई थी और ये भी बहुत ज़्यादा फेमस हुई है। और ऑल फॉर लव शेक्सपियर की एंटनी एंड क्लियोपेट्रा पर पूरी तरह से बेस है। और फिर सोलह में यानी लास्ट फेज में John Dryden ने जो बहुत ही फेमस पोएम है एब्सलम एंड एकिटोफल सोलह में इसको प्रोड्यूस किया था और ये जो John Dryden की बहुत ही फेमस पोएम है। इस तरह से हम देखते हैं कि John Dryden ने अपनी लाइफ का एक बहुत बड़ा हिस्सा लिटरेचर को डेडिकेट किया है और माना जाता है कि लगभग 40 साल तक John Dryden ने लिटरेचर को लगातार लिखा है। 40 साल तक लिखते रहे हैं, कभी सटायर लिखते हैं, कभी पोयम लिखते हैं, कभी ऐसे लिखते हैं, कभी क्रिटिसिज्म लिखते हैं, यानी हर फील्ड लगभग John Dryden ने टच किया है। इसके अलावा इन्होंने प्रोलोग्स, एपिलोग्स, ऑड्स और इस तरह की दूसरी चीज़ें भी लिखी हैं। और John Dryden इतने ज़्यादा फेमस हो गए हैं कि कई बार रेस्टोरेशन एज को एज ऑफ ड्राइडन के नाम से भी जाना जाता है। जब John Dryden ने एनस मिराबिलिस को सोलह में लिखा था तो उस पोएम की वजह से John Dryden को सोलह में पोइट लोरेट बना दिया गया था, यानी पोइट लोरेट बनाया गया था एनस मिराबिलिस पोएम से खुश होकर। अपनी लास्ट एज में John Dryden ने पूरी तरह से जो कैथोलिसिज्म है उसको अपना लिया था और एंग्लिकन चर्च को John Dryden ने छोड़ दिया था और इसी वजह से John Dryden को यानी कैथोलिसिज्म की वजह से, क्योंकि उसने कैथोलिसिज्म धर्म को अपनाने की वजह से उसको पोइट लोरेट की जो एक पोस्ट है उसको छोड़ना पड़ा था। आपको पता है कि John Dryden सोलह सौ अड़सठ से सोलह सौ नवासी तक पोइट लोरेट रहे और उनकी डेथ जबकि सत्रह सौ में हुई। उस समय ये हुआ करता था कि जो भी पोइट लोरेट बन गए, जैसे कि हमने विलियम डेवनेंट को देखा देखा था, तो जैसे उनकी डेथ हुई तो वो ख़त्म हो गई उनकी जो एक पोस्ट है। तो ऐसा हुआ करता था। हालांकि अब तो पोइट लोरेट का टाइम बदल दिया था, पाँच साल के लिए लगभग बना, लेकिन पाँच साल के लिए बनाती हैं अब। लेकिन उससे पहले ऐसा होता था कि अपनी मौत तक अपनी पोस्ट पर बने रहा करते थे। लेकिन John Dryden को इनकी मौत से पहले, इनकी डेथ से पहले ही हटा दिया गया था। इनकी डेथ सत्रह सौ में हुई है और इनको 89 में ही हटा दिया था। और वजह क्या थी? वजह सिर्फ यही थी क्योंकि इन्होंने कैथोलिक धर्म को अपना लिया था और एंग्लिकन चर्च धर्म को छोड़ दिया था। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना काफ़ी है। सुनने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।